ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਸਹਿ ਇੰਚਾਰਜ ਰਾਘਵ ਚੱਢ੍ਹਾ ਨੇ ਸੀਐਮ ਚੰਨੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜੰਮ ਕੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਸਾਧਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਈਡੀ ਦੀ ਛਾਪੇਮਾਰੀ ਹੋਈ ਆ, ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਦਰਅਸਲ ਰਾਘਵ ਚੱਢ੍ਹਾ ਨੇ ਬਿਆਨ ਦਿੱਤਾ ਔਰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਚੰਨੀ ਦੇ ਭਤੀਜੇ ਨੇ 111 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਸੀਐਮ ਚੰਨੀ ਨੇ ਅਹੁਦਾ ਸੰਭਾਲਿਆ ਔਰ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਹੁਣ ਤੱਕ 111 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਇਹ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਸਿਰਫ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਗਰ 5 ਸਾਲ ਚੰਨੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਰਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਸੋਚੋ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਕਮਾਈ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕੀਤੀ ਹੋਣੀ ਸੀ।
तो जानकारी नहीं थी, कुछ साथी बता रहे थे कि शायद माननीय मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी जी के भतीजे के पास आज से कुछ महीने पहले तक इतनी संपत्ति, इतनी वेल्थ, इतने करोड़ रुपए नहीं होते थे। और ये सारी चीजें कहीं ना कहीं पिछले 111 दिनों में ही उन्होंने इकट्ठी करी, यानी कि वही 111 दिन जब चरणजीत सिंह चन्नी साहब मुख्यमंत्री थे पंजाब के। अब आप सोचिए कि अगर एक भतीजे, मुख्यमंत्री के एक भतीजे के घर पे इतना सब कुछ, इतने करोड़ रुपए, इतना सोना, इतनी करोड़ रुपए की गाड़ियां, प्रॉपर्टी के कागज जब्त हो सकते हैं, बरामद हो सकते हैं, तो सोचिए कि बाकी भतीजों और रिश्तेदारों के यहां पर क्या-क्या मिलेगा। दूसरी चीज सोचिए कि अगर रेड अभी तो भतीजे पे हुई चन्नी साहब के, और उस भतीजे के पास करोड़ों रुपए मिल गए, नकद मिल गए, अगर ये रेड चन्नी साहब के अपने घर पर हो जाती तो सोचिए कितने करोड़ रुपए, कितनी संपत्ति मिलती। और तीसरी चीज सोचिए कि अगर चरणजीत सिंह चन्नी साहब 111 दिन की बजाय 5 साल पंजाब सूबे के मुख्यमंत्री रहे या रहे होते तो कितनी बेशुमार दौलत वो भ्रष्टाचार करके कमा सकते थे।